नमस्कार, आप देख रहे हैं Digiana News और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। और आज प्रवासी भारतीय सम्मेलन का औपचारिक शुभारंभ होने जा रहा है। वैसे तो तमाम अतिथि शहर में जिनके आने का सिलसिला परसों से शुरू हो गया था, लेकिन आज मुख्य समारोह जो कि ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में आयोजित किए जाने वाला है, उसकी शुरुआत अब से कुछ ही क्षणों में होने वाली है। लेकिन उसके पहले ये तस्वीरें आप देखिए, क्योंकि एक अच्छी शुरुआत आधे काम के पूरे होने के बराबर मानी जाती है। और ये तमाम जो अतिथि हैं उनके भी यहाँ आने का सिलसिला शुरू हो गया है, लेकिन किस अंदाज में उनका welcome किया जा रहा है वो तस्वीरें देखिए। ये ढोल और ताशे की जो पार्टी है, आमतौर पर ये महाराष्ट्र के कल्चर में शामिल हिस्सा है ये। और इस ढोल ताशे की जो पूरी ध्वनि है उसके साथ तमाम जो अतिथि मेहमान हैं उन्हें यहाँ पर welcome किया जा रहा है। कई गाड़ियां यहाँ पर आ चुकी है, कई तमाम जो लोग हैं वो जुटे हुए हैं। और हम आपको बताना, ये तस्वीरें आप देखिए कि स्वागत को लेकर सभी पूरी तरीके से आतुर दिखाई दे रहे हैं। और आप तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं कि एंट्री के लिए क्या पूरी स्थिति है। और ये यहाँ से जो तमाम अतिथि हैं उनके आने का सिलसिला शुरू होगा। ये तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि अतिथियों के साथ साथ जो सेलिब्रिटीज हैं वो भी शामिल हैं। और हम हमारे सहयोगी से भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आप तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरह से जो एंट्रेंस है वहाँ पर अतिथियों को पहले welcome किया जा रहा है। जो ध्वनि आप लोगों ने सुनी ढोल ताशे की, उसके साथ उन्हें एक तरह का सत्कार और अभिवादन किया जा रहा है उनका। और यहाँ से फिर उनको रजिस्ट्रेशन के साथ अंदर प्रवेश दिया जा रहा है, क्योंकि तमाम जो यहाँ पर डेलीगेट्स आए हुए हैं पहले उनका रजिस्ट्रेशन हुआ है। उस रजिस्ट्रेशन के QR code के माध्यम से पूरी जानकारी ली जा रही है और उसके बाद बाकायदा उन्हें अंदर प्रवेश दिया जा रहा है। तो कुल मिलाकर अब से कुछ ही देर में जो पूरा ये कार्यक्रम शुरू होने वाला है, उससे ठीक पहले की ये तस्वीरें हैं कि किस तरह का एक माहौल पूरा बन चुका है। हम आपको बता दें कि 2000 से ज़्यादा की संख्या में यहाँ पर तमाम लोग आए हुए हैं। और हम बात करते हैं, मैम कहाँ से आए हैं आप,
मैं फिलहाल तो गुड़गांव से आई हूँ, बट मैं पहले अबू धाबी में रहती थी।
कब Indore पहुंचे थे आप,
Indore कल शाम को पहुंचे हैं और one thing that really hit me, I am from Bihar, so when I landed in Indore and we were walking around on the roads, it is so clean. मतलब मैं कभी सपने में भी कल्पना नहीं कर सकती थी कि सड़क भी इतनी साफ होगी। तो मैं आपके सीएम को बहुत बहुत बधाई देती हूँ और हमें Indore आने का सौभाग्य मिला और हमारे पीएम जो सर्वोच्च नेता है वो भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
और जो स्वागत की परंपरा Indore में निभाई जा रही है उसको लेकर
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मुझे ये लड़कियां जो ढोल बजा रही है, ऑसम।
गर्ल पावर <laughs> बहुत अच्छा लगा।
अब Indore में इतना बड़ा कार्यक्रम जो हो रहा है, इसके बाद Indore शहर न सिर्फ देश में बल्कि विश्व के पटल पर अपनी कितनी ज्यादा साख को एक बढ़ाने का काम करेगा।
बहुत बहुत करेगी, आगे जाएगी और कर रही है, कर रही है। ये बहुत लोगों को पता नहीं है। इनफैक्ट यहाँ पे एजुकेशन हब तो है ही, बट मेरे ख्याल से और खुल रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत के लिए। हम भी आपका स्वागत करते हैं और उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छा सेशन आप लोगों का यहाँ पर रहे। और ये तस्वीरें देखिए, और हमारे सहयोगी प्रवीण सावंत इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, लगातार प्रवासी सम्मेलन से जुड़ी खबरों को कवर कर रहे हैं। प्रवीण जी, आज दिन भर क्या होने वाला है?
देखिए, आज शुरुआत है, 3 दिन का प्रोग्राम है। यूथ प्रवासी सम्मेलन के साथ इसकी शुरुआत होने वाली है। और सबसे पहले यहाँ रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया के लिए, और जिस तरीके से आपने अभी माहौल भी देखा कि लोग जो है वो कितने ओवरवार्मिंग है, कितने खुश हैं, अभिभूत हैं यहाँ के स्वागत संस्कार और जिस तरीके से उनको welcome किया जा रहा है उसको बिल्कुल उसको Indore ने जो वो दिखाया है कि वो क्यों पूरे विश्व में प्रसिद्ध है, वो सिर्फ अपनी संस्कृति के लिए नहीं, अतिथि देवो भव के लिए भी प्रसिद्ध है।
अतिथि देवो भव की परंपरा से।
तो शुरुआत कुछ ही देर में, थोड़ी देर में प्रारंभ होने वाली है। डेलीगेट्स का आना प्रारंभ हो गया। ये देखिए जिस तरीके की व्यवस्था की है, होटल से शटल के माध्यम से यहाँ पर लाने का है, कुछ निजी वाहन है, कुछ अलग-अलग, तो वो सब जी।
प्रवीण जी, मैं 2 मिनट के लिए आपको क्षमा के साथ रोकना चाहूँगा। ये तस्वीरें हमारे सहयोगी नीलेश करोसिया बताएंगे कि जो तमाम नेतागण हैं उनके आने का सिलसिला भी जारी है और जो कुछ अलग से जो अतिथि आए हुए हैं उन्हें किस तरीके से यहाँ पर लाया जा रहा है। ये तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं कि तमाम जो लोग हैं वो यहाँ पर जुड़ रहे हैं। सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं कि स्वागत को लेकर सब लोग आतुर हैं। सर, कैसा welcome रहा है सर?
मेरा नाम रघुपति शेट्टी है। बहुत welcome, बहुत बढ़िया। और हम माननीय पंतप्रधान का धन्यवाद करते हैं, यहाँ का मुख्यमंत्री को धन्यवाद। और इस प्रकार से सेवा हमने पहली बार देखा हुआ है, Madhya Pradesh में इतना स्वागत हुआ है। मैं उन सबको दिल से धन्यवाद और संघ तरफ से भी हम धन्यवाद देते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत के लिए। तो ये तस्वीरें आप लोग देखिए, क्योंकि जिस तरीके का welcome यहाँ पर किया गया है, देखिए मैम से भी बात कर लेते हैं। जी ma'am, very good morning ma'am.
Hello, good morning. I am from Kenya, East Africa, and we are very happy to be in Indore for Pravasi Bharatiya Divas.
Ji ji, आप Indore कब आए थे?
Indore कल शाम को आए हम लोग और गणपति का मंदिर में दर्शन होके आए हम लोग।
कल शाम को आए और खजराना मंदिर में।
जी
वैसे तो ये एक निजी बात होती है, लेकिन क्या आपने गणेश जी से कुछ खास मनोकामना मांगी है स्मृति?
हाँ, भारत के लिए मांगे हैं कि सब good health and happiness and prosperity.
जी
ये इंडिया, जय हिंद।
जय हिंद। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत के लिए। और एक बार फिर ये तस्वीरें आप देखिए प्रवीण जी, एक बार फिर प्रवीण जी आपके साथ जुड़ना चाहूंगा। प्रवीण जी, जिस तरीके का हम लोग देख रहे हैं, जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी
I'm calling from, I'm from Government of Kerala.
Ji,
Our former speaker has come here, so you can.
Sure sure. कुछ लोग चर्चा करना चाहते हैं, केरला से कुछ लोग आए हैं। जी हाँ सर, जी क्या कहना चाहेंगे sir, what do you want to say about Indore and this function?
NRIs are the force of our country. The whole people, those who are working in abroad, is for India. As far as Kerala is concerned, we have a big density of NRIs. Because of their contribution only our financial backbone, we can call as financial backbone of our state. That's why we are also participating. We have a department of NORKA, Non-Resident Kerala Affairs Department. On behalf of NORKA, we came here for almost 10 or 12 people to attend the function.
What do you think about Indore, cleanest city?
I couldn't see all Indore now, but I know Indore is a very, very clean city in India. Let me see the city.
Thank you sir, thank you very much. I hope you enjoy the session. Praveen ji, क्या कहेंगे, जो प्रतिक्रिया यहाँ पर सामने आ रही है अतिथियों की, वो तो वाकई में Indore के गौरव में चार चांद लगाने वाली।
बिल्कुल इस तरीके की व्यवस्थाएं की गई क्योंकि शासन प्रशासन पिछले कई समय से लगा हुआ है तैयारियों में और इस बात का विशेष ख्याल रखा गया है कि मेहमानों को किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। हमने देखा मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan जो है वो लगातार समीक्षा कर रहे हैं और कल से ही वो यहाँ पर आकर मेहमानों की खातिरदारी में जुटे हैं। कल रात को उन्होंने एक डिनर दिया जिसमें कई प्रवासी भारतीय शामिल थे। उसके बाद वे जो राष्ट्राध्यक्ष आए हैं सूरीनाम और गुयाना के, उनसे मिले, उनसे उनका welcome किया जाकर। और आज जिस तरीके से आपने पूछा है कि सुबह से क्या प्रोग्राम है, तो आज यूथ प्रवासी का है। तो जो सेक्रेटरी हैं विदेश मंत्रालय के औसिफ सईद, वो जो है उनका पहले ओपनिंग सेशन उन्हीं के साथ होगा। उसके बाद जो अनुराग ठाकुर है यूथ एंड अफेयर मिनिस्टर, उनका भाषण होगा। उसके बाद मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan हैं, वे संबोधित करेंगे। और जो गेस्ट ऑफ ऑनर है इस पूरे सम्मेलन के लिए, जो प्रवासी भारतीय यूथ प्रवासी के लिए जेंटा जो ऑस्ट्रेलिया से आई है, उनका जो है वो स्वागत।
प्रवीण जी, कोई और गेस्ट आया है, मैं आपको फिर एक बार क्षमापूर्वक रोकना चाहूंगा कि ये जो लगातार अतिथियों के आने का सिलसिला जारी है, हम सीधी तस्वीरों के माध्यम से आपको बता रहे हैं।
जी जी।
और अनुराग ठाकुर जी यहाँ पर आ चुके हैं, केंद्रीय मंत्री, उनसे बात करते हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे इस आयोजन को लेकर?
कैसे हो आप? ठीक ठाक है। कब आए आप?
अरे कब से वेट कर रहा हूँ आपका।
बाद में कर लेते हैं, बाद में करते हैं, सेशन के बाद करते हैं।
सर, क्या कहना चाहेंगे इस पूरे आयोजन को लेकर?
और अनुराग लाइव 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 ले इधर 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 लाइव है आप, लाइव। हाँ आशु अनुराग ठाकुर हमारे साथ है और आज शुरुआत अनुराग ठाकुर जी से ही हो रही है यहाँ पर, क्योंकि पहला सत्र जो है वो युवाओं को समर्पित किया गया है।
अंदर प्रोग्राम शुरू होने वाला है।
अनुराग जी,
युवा भारत की 65% आबादी युवा है और भारत ही युवा, भारत का युवा देश का भविष्य तो है ही, वर्तमान भी है और भविष्य का भारत कैसा हो और प्रवासी भारतीय युवाओं की भूमिका भारत के निर्माण में भी कैसे हो, वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। और मुझे लगता है युवा प्रवासी भारतीय दिवस
अनुराग जी, इतने भारतीय प्रवासी सम्मेलन होते हैं, पहली बार ऐसा हो रहा है कि युवाओं के साथ इसकी शुरुआत हो रही है, क्या संदेश है ये?
नहीं, युवा का चर्चा न केवल देश बल्कि दुनिया भर में भारत के युवाओं की है, चाहे स्पिरिचुअलिटी की हो या सॉफ्टवेयर तक की हो, भारत के युवाओं ने अपनी धाक हर जगह जमाई।
तो ये हैं अनुराग ठाकुर। आपने जाना कि किस तरीके से उन्होंने अपनी बात रखी है यहाँ पर। और थोड़ा सा यहाँ पर क्योंकि तमाम गेस्ट के आने का सिलसिला भी जारी है, बड़ी संख्या में यहाँ पर जो गेस्ट है वो पहुँच रहे हैं। अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री, उन्होंने कहा कि बेहतर भविष्य के निर्माण के लिए ये प्रवासी सम्मेलन आयोजित किया गया है। और ये तस्वीरें भी आप देखिए कि जो welcome करने का तरीका है सनातन धर्म के लिहाज से, संस्कृति के लिहाज से, वो यहाँ पर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अनुराग ठाकुर अब से कुछ देर पहले ही यहाँ पर पहुंचे थे केंद्रीय मंत्री। हमने सीधी तस्वीरों के माध्यम से आपको बताया कि अनुराग ठाकुर ने यहाँ पर अपनी तरफ से क्या बात रखी है और भविष्य के निर्माण का ये आयोजन बताया है। और एक बार फिर आप देखिए तमाम जो डेलीगेट्स हैं वो लगातार उनके आने का सिलसिला जारी है। हम आपको लगातार बता रहे हैं क्योंकि अब से कुछ ही देर में सारे सेशन स्टार्ट होने हैं। आज पहला दिन है और पहले दिन के लिहाज से अब क्या कुछ खास होने वाला है उसकी शुरुआत यहाँ पर हो गई है। एक बार फिर प्रवीण सावंत से चर्चा करते हैं। प्रवीण जी, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर बेहतर भविष्य के निर्माण से जुड़ा आयोजन हो रहा है।
बिल्कुल, जिस तरीके से यूथ पर बात की जानी है, वे यूथ एंड अफेयर मिनिस्टर भी है। ये प्रयास किया जाएगा कि यूथ के जो मुद्दे हैं अलग अलग, क्योंकि जब हमारी कल बात हुई थी, कई ऐसे यूथ जो इस प्रवासी सम्मेलन में शामिल होने आ रहे हैं उनसे बात की थी, तो उनका कहना था समान शिक्षा पर बात होनी चाहिए, क्योंकि यूथ को अगर समान शिक्षा मिलती तो पूरे यूनिवर्स में जो है कहीं ना कहीं एक जैसा माहौल होता है, तो समान शिक्षा पर बात की जानी चाहिए। इसके अलावा जो पॉवर्टी लाइन के नीचे रहते हैं उन बच्चों की शिक्षा को लेकर बहुत कुछ किया जाना चाहिए। तो सरकारों को इस ओर ध्यान देना चाहिए कि जो पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं उन बच्चों की पढ़ाई को लेकर। तो कुछ इस तरह के मुद्दों पर प्रवासी का जो पहला सम्मेलन है यूथ प्रवासी, उस पर चर्चा की जानी है। इसमें कई जो डेलीगेट्स आए, आप देखिए कि कई बच्चे जो हैं वो अपने अलग अलग कंट्री को रिप्रेजेंट करते हुए आ रहे हैं। आप उनसे बात भी कर सकते हैं कि वो क्या मुद्दों को लेकर बात करना चाहते हैं।
तस्वीरें एक बार फिर से आप देखिए, जो तमाम डेलीगेट्स आ रहे हैं, सिलसिला जारी है क्योंकि 9:30 बजे से पहला सत्र शुरू होना है। और ये स्टूडेंट्स भी यहाँ पर आए हुए हैं। जी हाँ, क्या कहना चाहेंगे इस पूरे आयोजन को लेकर?
I'm really excited to meet Modi ji and see what he has planned out for the future of Indore, and it's an honor to be here.
From where are you?
I'm from DPS Dubai, Delhi Private School Dubai.
What do you think about the NRI Sammelan?
Sorry?
What do you think about this function?
I'm happy that I've been invited to it, and I think it's a very nice way to explore Indore. And
Yeah, as an NRI, sometimes you don't get the opportunity to connect with our home state and the chance to come back to our home country and see how far it's come and to be proud of how we have contributed to our home nation, even though we are in different countries, I think is really great. So we're excited to be here and to see more.
Thank you very much, thank you. तो ये तमाम यूथ भी यहाँ पर आया हुआ है, क्योंकि देखिए जिस तरह से एक यूथ पर भी पूरा कंसंट्रेट किया जा रहा है, क्योंकि भविष्य के सुदृढ़ निर्माण को लेकर कहीं ना कहीं यूथ की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण है और एक सही लाइन पर सही दिशा में कार्य चलते रहें, उस दिशा में ये पूरा आयोजन बहुत ज़्यादा मायने भी रखता है। प्रवीण जी, स्टूडेंट से भी हमने बात की है, बाहर से आए हुए हैं, आप लगातार इस आयोजन से जुड़ी गतिविधियों को कवर कर रहे हैं, Indore के लिए ये कैसे मील का पत्थर साबित होने वाला है?
बिल्कुल, देखिए यहाँ के जितने भी जनप्रतिनिधि हैं वे जब बात करते हैं तो वे कहते हैं कि Indore जो है वो विकास के पथ पर तेज़ी से विकास के रनवे पर अब टेक ऑफ की ओर है। लेकिन जिस तरीके का ये पूरा आयोजन हुआ है और जिस तरीके की तैयारियां हैं, पिछले 3 माह से जो है वो नगर निगम Indore जुटा हुआ है, MPIDC जुटा हुआ है, और जिस सौंदर्यीकरण के साथ जो विकास के कार्य हुए हैं वो एक कहीं ना कहीं एक नया आयाम देगा Indore को। जिस तरीके से आपने कल भी बात की थी मेयर से, तो उन्होंने कहा था कि जो स्वच्छता का 7वां सर्वेक्षण होना है उसमें भी कहीं ना कहीं इस पॉइंट को लेकर। लेकिन जब यहाँ पर आज ये 3 दिन प्रवासी भारतीय के बाद 2 दिन का ग्लोबल इन्वेस्टर समिट है, उसमें कई निवेश आने की संभावना और निवेशक जो है वो आतुर हैं Indore में आने के लिए, Indore और Madhya Pradesh में निवेश करने के लिए। आप देखेंगे कि कई कंपनियों ने पहले से ही ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के पहले ही जो है वो यहाँ पर इन्वेस्ट के लिए अपनी पूछताछ करना प्रारंभ कर दिया है। वे लोग चाहते हैं कि यहाँ आकर, क्योंकि Madhya Pradesh सरकार ने वो एनवायरनमेंट दिया है जिससे निवेशकों को यहाँ आकर अपनी ग्रोथ नज़र आती है। और
प्रवीण जी, मेरा सवाल यहीं से आपसे था, क्योंकि अभी जो केंद्रीय मंत्री ने कहा, तमाम डेलीगेट्स ने कहा कि भविष्य के सुदृढ़ निर्माण की एक ये रूपरेखा है, जब ये आयोजन होगा तो उसके बाद Indore खास तौर पर, क्योंकि क्लीनेस्ट सिटी भी है पूरे देश की, कितना ज़्यादा ये निवेशकों को आकर्षित कर पाएगा? और ख़ास तौर पर हम बात करें मिनी मुंबई की बात की जाती है, क्या इन फ्यूचर हम लोग यहाँ पर भी उस तरह के सेट्स या फिर फिल्म सिटी, क्योंकि एक अपेक्षा है सबकी, क्योंकि बड़े रोजगार के लिए, और Indore में अब हम देख रहे हैं कि तमाम वेब सीरीज हो या फिल्मों की शूटिंग भी हो रही है, तो एक एंगल वो भी है कहीं ना कहीं।
अभिषेक, मैं इसमें और ऐड करना चाहूँगा। आपने कहा कि स्वच्छता के लिए सिरमौर है, स्वच्छता के लिए तो है ही, लेकिन अब बेंगलोर और जिस तरीके की जो IT वो है, उनको भी हम मात देने लगे हैं।
Education sector, IT sector.
आप देखेंगे कि IT sector Indore में इतना ज़्यादा बढ़ चुका है। IT sector के साथ साथ स्टार्टअप जो है, हमारे जो 30 से ऐसे स्टार्टअप आप अभी देखेंगे जो प्रदर्शनी में लगे हुए हैं, जो यूनिकॉर्न बन चुके हैं, वो पूरे विश्व में उनका नाम है। तो ये Madhya Pradesh के स्टार्टअप हैं। तो ये आप ये देख सकते हैं कि ये छोटी सी एक आधार है जहां से हमने उड़ान भरी थी और अब ये जो है हम ऊंचे आसमान पर उड़ते नजर आ रहे हैं। ये Indore आने वाले समय में जिस तरीके से मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan कहते हैं कि ये मेरे सपनों का शहर है और आने वाले कुछ दिनों में हैदराबाद, बेंगलोर, इन सारे शहरों से जो है वो आगे निकल जाएगा। तो ये बिल्कुल दो राय नहीं है इसमें कि वो आने वाले वर्षों में Indore उन सिटीज़ से कहीं आगे नज़र आएगा। हम एजुकेशन के मामले में बात कर ले, मेडिकल हब Indore है, सेंट्रल इंडिया का जो मेडिकल हब है वो Indore है। इसके अलावा एजुकेशन की बात करें, आपने हमने IT sector की बात की, हम स्टार्टअप की बात करते हैं, तो वो सारा इकोसिस्टम यहाँ पर मौजूद है जो निवेशकों को सबसे ज़्यादा भाने लगा है।
प्रवीण जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी यहाँ आने वाले हैं, उनका क्या शेड्यूल रहने वाला है?
जी देखिए, 9 तारीख को यानी कि कल जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आएंगे और 10 तारीख को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी यहाँ पर पहुँच रही हैं। तो वो उद्घाटन करेंगे और राष्ट्रपति जो है वो समापन करने वाली हैं। तो शेड्यूल जो जिस तरीके का है, 9:25 45 पर जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Indore पहुंचेंगे। उसके बाद के शेड्यूल यहाँ पर है वो लगभग 4.5 घंटे Indore में रहेंगे। इस दौरान वे एक डिजिटल प्रदर्शनी का भी शुभारंभ करेंगे जो Indore में स्थायी रूप से यहाँ पर हो जाएगी। जो आज़ादी के अमृत महोत्सव हम मनाने जा रहे हैं, उस आज़ादी के अमृत महोत्सव के पीछे क्या, आज़ादी के पीछे क्या संघर्ष रहा है, उन संघर्ष की कहानी जो है वो डिजिटल प्रदर्शनी में दर्शाई गई है, उसका वो शुभारंभ करेंगे। उसके बाद प्रवासी भारतीय दिवस का जो एक थीम सॉन्ग है उसका भी लॉन्चिंग जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो है वो इसका समापन सत्र में शामिल होने वाली है, लेकिन वे प्रवासी जो 27 प्रवासी हैं उनको जो है वो प्रवासी अवार्ड से जो है वो नवाजने वाली है। उसके बाद 10 तारीख को जो है वो 4:30 बजे इसका समापन होगा। कुल मिलाकर इस तरह का आयोजन है। हमारे कुछ और।
कुछ और मेहमान अतिथि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि उनके आने का सिलसिला जारी है और बहुत बेहतर तरीके से उनका स्वागत सत्कार यहाँ पर किया जा रहा है। लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ रहा है, और ये एक और तस्वीर है, हमारे सहयोगी नीलेश करोसिया बताएंगे, जो तमाम डेलीगेट्स हैं वो लगातार यहाँ पर आ रहे हैं, अपना रजिस्ट्रेशन भी करवा रहे हैं और रजिस्ट्रेशन के बाद प्रवेश के बाद जो है जो ब्रिलियंट के अंदर की एक जो दुनिया तैयार की गई है वो भी अपने आप में बेहद खास है। हम लगातार तस्वीरों के माध्यम से आपको बताते रहेंगे। ये देखिए यहाँ पर welcome के साथ मौजूद है। जी हाँ मैम, क्या कहना चाहेंगे NRI सम्मेलन को लेकर?
ये सम्मेलन हम लोग बहुत उत्सुक है, यहाँ पर आकर हमें बहुत अच्छा से स्वागत किया आप लोगों ने और लगता है कि हम अपने ही देश में है।
कब आए आप Indore? कब आए?
6 जनवरी को।
तो कैसा रहा अब तक का Indore का सफर?
Indore का सफर बहुत बढ़िया रहा। हमारे दिल छू देने वाले स्वागत आप लोगों ने किया, आप लोगों ने।
Thank you, thank you very much, thank you. तो ये और तस्वीरें आप देखिए, तमाम स्टूडेंट्स भी यहाँ पर आए हुए हैं और हम कोशिश करेंगे कि उनसे भी चर्चा करें। जी हाँ, क्या कहना चाहेंगे इस पूरे कार्यक्रम को लेकर और आपकी क्या उम्मीद है?
I'm sorry.
Ji,
It's an amazing program and it's an amazing opportunity for the youth. So it's really good. We're from Dubai JSS Private School.
तो तमाम स्टूडेंट्स भी आप लोग देखिए कि यहाँ पर आए हुए हैं, अपनी अपनी बात भी रख रहे हैं और जो डेलीगेट्स हैं हमने उनसे भी चर्चा की है। तो लगातार लोगों के आने का सिलसिला जारी है। सभी जो मेहमान नवाजी अब तक 2 दिन की गई है Indore में, Indore शहरवासियों की तरफ से, क्योंकि कई लोग घरों पर भी रुके हैं। जी हाँ मैम, कहाँ से आप?
Yeah, hello, I'm from France.
France से आए।
Yes.
How are you feeling?
I'm so happy, I'm so proud to be here. Thank you. I'm from Réunion Island. It's a French island near Mauritius.
From Mauritius. Oh, feeling very, very happy and enthusiastic about it all. And I would like to thank the Prime Minister Modi and all those who prepared for this convention. It's really top.
Thank you very much. तो ये तस्वीरें आप लोग देखिए कि खिले हुए चेहरे बता रहे हैं कि बहुत बेहतर तरीके से welcome किया गया है और जो तमाम यहाँ पर वाहनों की जो कतारें लगी हुई है वो बता रही है कि बहुत वेल मैनेज्ड तरीके से सभी अतिथियों को कार्यक्रम स्थल पर लाया जा रहा है। हम अतिथियों से चर्चा भी कर रहे हैं और उनकी जो फीडबैक है वो बता रहा है कि कितने बेहतर तरीके से उनकी मेहमान नवाजी Indore में की गई है। हम आपको बता दें कि कई अतिथि उन्हें विकल्प दिया गया था कि वो होटल में रुक सकते हैं, कई अतिथियों को विकल्प दिया था कि वो चाहें तो होम स्टे कर सकते हैं। उसके लिए तकरीबन 125 घरों को चिन्हित किया गया था जहां पर होम स्टे कर सकते थे। 100 तकरीबन ऐसे अतिथि हैं जो अपने परिवार सहित होम स्टे कर रहे हैं और 25 जो अतिरिक्त व्यवस्था है रिजर्व में रखा था ताकि किसी के यहाँ पर अगर कुछ अप्रिय स्थिति बन जाए तो व्यवस्था रहे। और ऐसा 2-3 परिवारों में हुआ भी सही कि इन्हीं के यहाँ गमी हो गई थी, तो उसके बाद ये जो रिजर्व व्यवस्थाएं की गई थी होम स्टे की वो यहाँ पर की गई है। और अब लगभग लगभग जो तमाम डेलीगेट्स हैं उनके आने का सिलसिला पूरा हो चुका है और उसके साथ ये तस्वीरें भी आप लोग देखिए।
कि अब जो है थोड़ी सी वाहनों की कतारें यहाँ पर कम हुई है, क्योंकि लगभग लगभग जो तमाम लोग हैं वो अब अंदर प्रवेश कर चुके हैं। और ये पहले एक बार फिर से आप देखें कि किस तरीके से welcome करने के लिए एक ढोल ताशे की पार्टी की व्यवस्था की गई थी और एक बार फिर वाहन यहाँ पर अंदर आना शुरू हो गए हैं। डेलीगेट्स देखिए फिर एक बार यहाँ पर वाहनों की कतारें आप लोग देख सकते हैं जी। और दो यहाँ पर अलग अलग जो सेंटर बनाए गए हैं, कुछ वीआईपीज़ के लिए है, कुछ वीवीआईपीज़ के लिए है। और ये हम आपको सीधी तस्वीरें बता रहे हैं। देख सकते हैं आप लोग कि एक अलग ही माहौल में सभी का यहाँ पर स्वागत किया गया है। ये वीवीआईपीज़ गेस्ट हैं जो सभी लोग अब ये प्रवेश के लिए अंदर जाएंगे। हम आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन की एक प्रक्रिया पूरी की गई थी, जिसके बाद एक बार कोड इशू किया गया था और वहाँ से फिर जो है सभी लोग उस बार कोड के आधार पर अंदर प्रवेश कर रहे हैं। ये वीवीआईपीज़ हैं जिनके लिए अलग से जो है प्रवेश द्वार बनाया गया है। और ये तस्वीरें हम आपको ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर के दिखा रहे हैं कि किस तरह से जो तमाम अतिथि हैं उनकी तरफ से जो प्रतिक्रिया आई है वो हमने आपको बताई है। तो हम लगातार आपको इस पूरे आयोजन से जुड़े अपडेट्स बता रहे हैं। लेकिन अब एक बार फिर हम उस गेट पर चलते हैं और हमारे सहयोगी प्रवीण सावंत एक बार फिर कुछ अपडेट्स लेकर आए हैं। प्रवीण जी, क्या अपडेट है, कब तक कार्यक्रम चालू होने वाला है?
देखिए, 9:45 का शुभारंभ है। सबसे पहले मैंने जिस तरीके से बताया आपको कि जो सेक्रेटरी हैं विदेश मंत्रालय के आसिफ सईद, वो जो है वो अपने उससे शुभारंभ करेंगे। उसके बाद अनुराग ठाकुर हैं, यूथ अफेयर मिनिस्टर जो हैं वो इस संबोधित करेंगे। मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan हैं, वे जो है वो संबोधित करेंगे। और जिस तरीके से आपने अभी अभी छात्रों से बात की, वे भी चाहते हैं कि यूथ पर जो है वो चर्चा हो, ना कि सिर्फ भाषणबाजी हो। जिस तरीके से कई जो प्रवासी भारतीय आए हैं।
लेकिन प्रवीण जी, इसका पूरा कंटेंट यदि हम देखें तो लगता है कि भाषणबाजी के स्तर से काफ़ी ऊपर आ चुका है, क्योंकि आप अंदर की भी थोड़ी अगर बातें बताएंगे कि जहां मीडिया अलाउ नहीं है, बावजूद उसके वहाँ जो व्यवस्था की गई है उससे हम जान सकेंगे कि कितना स्टैंडर्ड यहाँ पर मेंटेन किया गया है और आखिर आज क्या इस पूरे मंथन के बाद में जो रस है जिसको हम निचोड़ कहते हैं वो निकलने वाला है।
जी जी नहीं, बिल्कुल आपने स्टैंडर्ड की बात की, क्योंकि विदेश मंत्रालय का कार्यक्रम है और आप देखिए इसकी गंभीरता, इस कार्यक्रम की गंभीरता को आप अगर इस बात से समझें कि विदेश मंत्री एस जयशंकर जो हैं वो एक दिन पहले कार्यक्रम के पहुंचे हैं, उन्होंने आकर व्यवस्थाओं का जायज़ा लिया है, समझा है, तो इसकी आप गंभीरता का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वे कितने गंभीर हैं।
हाँ,
और उनकी शालीनता और सहजता के भी इंदौरी जो है वो मुरीद हुए हैं। कल जिस तरीके से उन्होंने 56 दुकान पर आकर और बड़ी सहजता के साथ प्रत्येक दुकान पर जाकर Indore के जायकों का स्वाद चखा है और बड़ी विनम्रता के साथ लोगों से बातचीत भी की है। तो वो दिल छूने वाली, दिल जीतने वाली जो उनकी अदा है, तो वो कहीं ना कहीं इस प्रवासी भारतीय सम्मेलन में भी नज़र आएगा, क्योंकि हमारे देश को वो पूरे विश्व में रिप्रेजेंट करते हैं और जिस तरीके का उनका रिप्रेजेंटेशन है वो ना सिर्फ हमारे भारतीयों को छूता है बल्कि जो है वो विदेश के लोगों को भी छूता है।
सही बात।
तो ये प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो यूथ प्रवासी होने वाला है उसका कहीं ना कहीं कोई एक, क्योंकि जिस तरीके से
प्रवीण जी, दिल छूने की आपने बात कही थी, जयशंकर जी की सादगी की आपने बात की। 2 दिन में जो तमाम अतिथि आए थे, होम स्टे या फिर होटल में रुके हों, उनका दिल Indore वासियों ने छू लिया है, Indore की व्यवस्थाओं ने छू लिया है, इस प्रबंधन ने छू लिया। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि यहाँ पर जब वो आएंगे तो इवेंट्स में उनके लिए क्या क्या ऐसा कुछ खास होना है जो एक मैसेज भी दे और उसके साथ साथ जिस काम के लिए ये पूरा आयोजन किया गया है उसके ठोस शक्ल भी हमें दिखाई दे।
जी बिल्कुल, देखिए ठोस शक्ल इस लिहाज से रहेगी क्योंकि कल जिस तरीके से मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने डिनर में उनसे चर्चा की थी, प्रवासी भारतीयों से चर्चा की थी, तो उनका ये कहना था कि हमको आपको यहाँ बुलाने का मकसद हमें Madhya Pradesh के साथ जोड़े रखना है आपको, क्योंकि जो उन्होंने जितने भी प्रवासी आए हैं, भारतीय आए हैं, उनको Madhya Pradesh का ब्रांड एम्बेसडर बताया, बोले आप हमारे विश्व में ब्रांड एम्बेसडर के रूप में काम करेंगे। और ये जो गठबंधन है आज का, जो आज आप हम आपसे जुड़ रहे हैं, ये जुड़ाव सदियों तक बना रहे, इसके लिए हम प्रयास करेंगे। ये ना हो कि आज हम आपसे कार्यक्रम आपको बुलाया, खाना खिलाया, मेहमान नवाजी की और आपसे अलग हो गए, नहीं, अब हम आपके साथ जुड़ेंगे। और ये प्रदेश सरकार का जो और आपका गठबंधन है ये लंबे समय तक बना रहे, इसके हम प्रयास कर रहे हैं। तो कई उन्होंने योजनाएं भी इसके लिए की कि आप Madhya Pradesh आए हैं तो घूमिए और निवेश कीजिए। निवेश सिर्फ आर्थिक निवेश की बात नहीं की।
प्रवीण जी, मैं रोकना चाहूँगा, यहाँ पर कुछ डेलीगेट्स आप देखिए वो किस तरह से धोती कुर्ते में यहाँ पर आए हुए हैं और वो ख़ास तौर पर जो भारतीय संस्कृति है उसके दर्शन करवा रहे हैं। हम उनसे भी चर्चा करने की कोशिश करेंगे। सर, एक अच्छे परिधान के साथ आप आए हैं।
मैं मॉरिशस के हूँ।
जी
मैं भारत प्रधान जी श्री मोदी जी से बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, जय भारत माता जी की जय।
सर, ये जो आपका गेटअप है ये सिर्फ आज के लिए या आप हमेशा आएंगे?
नहीं नहीं नहीं, हमेशा मैं एयरपोर्ट काम करता हूँ, मॉरिशस में ड्यूटी फ्री में काम करता हूँ। जहाँ भी मैं जाता हूँ ऐसे ही जाता हूँ, भगवान की कृपा से।
आप Indore कब आए थे सर? कब पहले नहीं, और अभी कब आए थे?
पहले बात
डेट कौन सी थी सर? अभी कब परसों आए थे, कल आए थे, yesterday आए थे।
sorry, yesterday I be here.
तो कैसा लगा सर Indore शहर, और अब इस पूरे आयोजन को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, कितना ज़्यादा इससे Indore को, देश को, Madhya Pradesh को फायदा होने वाला?
हम सब हिंदू हैं। मेरा पर पिताजी पर दादा सब इंडिया से हैं।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो ये तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं।
कि किस तरह से जो तमाम डेलीगेट्स यहाँ पर आए हुए हैं और हमने आपको बताया कि किस तरह से एक पारंपरिक वेशभूषा में भी यहाँ पर जो मॉरिशस से एक डेलीगेट आए थे उन्होंने अपनी वेशभूषा के माध्यम से भारतीय संस्कृति के भी दर्शन करवाए। हमारे सहयोगी प्रवीण सावंत भी लगातार हमारे साथ बने हुए थे और रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पर एक बार आप देखिए, फिर जो तमाम लोग आए हैं वो अंदर प्रवेश की तैयारी कर रहे हैं और हम आपको लगातार इन सीधी तस्वीरों के माध्यम से बता रहे हैं कि NRI सम्मेलन को लेकर, क्योंकि अब से चंद मिनटों बाद पहला सेशन स्टार्ट होना है। अनुराग ठाकुर अब से कुछ देर पहले अंदर प्रवेश किया था, उन्होंने इस कार्यक्रम को भविष्य के निर्माण के लिए उठाया गया एक ठोस कदम बताया था। यूथ से हमने बात की कि जो तमाम युवा वर्ग है उनकी क्या अपेक्षा है और इसी के साथ साथ आप देखिए तस्वीरें की अलग अलग डेलीगेट्स यहाँ पर आ रहे हैं। अभी उनके आने का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हुआ है। जी हाँ, और कुछ और भी लोग हैं जो होस्ट कर रहे हैं, उनकी भूमिका को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। सर, एक बड़ी जवाबदारी आप लोगों के ऊपर भी थी।
जी सर, मैं मौसम शाह, चार्टर्ड अकाउंटेंट, कालानी नगर Indore में, और मैं होस्ट हूँ। और मेरे यहाँ पे म्यांमार से लोग आए हुए हैं कुछ, म्यांमार, बर्मा म्यांमार से, और करीब 12 लोगों का झुंड है पूरा, और उनके साथ 3 दिन से मैं साथ में हूँ।
कहाँ से?
बहुत अच्छे से खुश हो गए वो और काफ़ी अच्छा लग रहा उनको। उनको यहाँ पे ट्रेडिशनल खाना खिलाया, यहाँ के मंदिरों के दर्शन कराए, महाकाल लेके गया और काफ़ी खुश हुए। उनको उम्मीद ही नहीं थी कि ऐसा कुछ भी हो जाएगा, और उसके बाद भी काफ़ी अच्छा लग रहा उनको।
एक चीज हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर, वैसे अब मैं सर आपको रोकना चाहूंगा और देखिए कार्यक्रम अब से शुरू होने में, पहले सेशन का कार्यक्रम शुरू होने को है।